गुरु जी, ये जो लाइफस्टाइल चेंज होता है उसकी वजह से काफ़ी सारे, जैसे आप बोल रहे थे कि डायबिटीज़ है, बीपी है, कोलेस्ट्रॉल है, इसका भी सरल उपाय है कि इसे कंट्रोल किया जा सकता है?
हाँ, जैसे कि मैंने अभी भी बताया, stress तो है ही, तनाव है ही, इसके साथ साथ में कुछ बिंदुओं पर और ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ध्यान के साथ में अगर इन बिंदुओं पर ध्यान नहीं देंगे तो फिर ध्यान का असर पूरा आएगा नहीं।
जी। जी जी।
और उसमें सबसे बड़ी चीज है दिनचर्या, लाइफस्टाइल।
करेक्ट।
जिस ढंग से 24 घंटे वो रहता है वो सबसे बड़ी चीज है।
हम्म। जी।
जैसे आजकल एक फैशन हो गया जो रात को लेट खाना, रात को लेट सोना और सुबह लेट उठना।
जी जी जी। जी। जी।
तो इसका मतलब हुआ कि मनुष्य प्रकृति के विरुद्ध जा रहा है।
करेक्ट करेक्ट।
ये नेचर नहीं है।
जी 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 जी।
नेचर है जल्दी सोना, जल्दी उठना, रात को खाना नहीं खाना, दिन में 3 बार रोटी खाने का किसी शास्त्र, किसी भी मेडिकल में कोई विधान ही नहीं है।
हम्म जल्दी उठ। अच्छा। नहीं नहीं
सुबह इतना नाश्ता करते हैं, दोपहर में फिर खाना खाते हैं, रात को फिर खाना खाते हैं।
फिर खाना खाते हैं।
आप देखिए जितने भी ऋषि मुनि हैं उनकी लाइफस्टाइल देखो, उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए कि वो रात को नौ साढ़े नौ बजे सो जाते हैं, सुबह 3 बजे 4 बजे उठना तय है।
नेचर जी जी। सो जाते हैं चार बजे।
और खास करके हम जैन संत, जैन मुनि, शाम को सूर्य अस्त होने के बाद में खाना बंद और पीना बंद, यानी रोटी पानी सब बंद। सुबह सूरज निकलेगा जब भी कुछ खाना पीना शुरू होगा। तो आम आदमी के लिए ये विचार सबसे ज़्यादा प्रासंगिक लगता है कि मूल जो हमारी प्रकृति है, नेचर है, उसके साथ जीना सीख जाएं।
उससे साथ जी जी ये बड़े।
और मैं नेचर को सबसे बड़ा भगवान मानता हूं।
जी।
कोई भगवान, जितने भगवान है, कोई मानता है तो ठीक, ना माने तो ठीक, लेकिन इस भगवान को तो मानो कि नेचर के साथ नहीं रहेंगे तो दुख ही दुख आएंगे, और नेचर के साथ जीना सीख गए तो फिर शांति और आनंद है।
यस दुखी है करेक्ट।
ये ध्यान नेचर के साथ जीना सिखाता है, ये योग नेचर के साथ जीना सिखाता है। तो आदमी को ध्यान के साथ साथ में अपनी दिनचर्या को ठीक करना पड़ेगा। टाइम टू टाइम एक समय तय होना चाहिए, उठने का, सोने का, खाने का, पीने का, कोई भी कार्यक्रम करने का, और उसके साथ में पॉजिटिव एनर्जी लाने का सबसे बड़ा साधन, जैसे मैंने बताया मेडिटेशन। अगर इस प्रकार करके चलेंगे तो दिनचर्या भी ठीक होगी, आदमी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा, यानी शारीरिक स्वस्थता, मानसिक स्वस्थता, भावनात्मक स्वस्थता और परिवार की स्वस्थता, और जिस ड्यूटी पे जाएगा, जो काम करने जाएगा उसका ईमानदारी से पालन करेगा, ये सब कुछ प्रकृति के साथ जीना सीख जाएंगे तो शांति भी बढ़ेगी, आनंद भी बढ़ेगा, परिवार नहीं टूटेंगे, पर्सनैलिटी क्लेश नहीं होगा।